अयोध्या में आगामी 22 जनवरी को होने वाले रामलला के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर गुरुवार को TISRI प्रखंड मुख्यालय में दुर्गा वाहिनी प्रखंड कमेटी द्वारा जुलूस के रूप में शोभा यात्रा निकाली गई, जिसमें गाजे बाजे के साथ सैकड़ों महिला, युवतियों व पुरुषों ने हाथों में तिरंगा और भगवा ध्वज लेकर जय श्री राम का नारा लगाते हुए पूरे TISRI मुख्यालय का भ्रमण किया, जिससे पूरे मुख्यालय का वातावरण राममय हो गया। यह शोभा यात्रा हनुमान मंदिर से प्रारंभ होकर सर्वप्रथम मुख्य सड़क से गम्हरिया टांड़ तक गई, जहां से उसी रास्ते होते हुए TISRI ब्लॉक मोड़ चौक से केवटा टांड़ तक गई। उसी रास्ते वापस आते हुए हनुमान मंदिर पर यह यात्रा समाप्त हुई। इस दौरान जुलूस में शामिल महिलाएं, युवतियां व अन्य लोग भक्ति गानों पर झूमते नजर आए। वहीं हनुमान मंदिर प्रांगण में सभी ने एक स्वर में हनुमान चालीसा का पाठ कर इस शोभा यात्रा को समाप्त किया। वहीं सभी सनातनियों से आगामी 22 जनवरी को आसपास के मंदिरों में इकट्ठा होकर भजन कीर्तन करने, प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को देखने, रात्रि में अपने अपने घरों में दीप जलाकर दीपोत्सव मनाने की भी अपील की गई। इस दौरान विधि व्यवस्था के मद्देनजर TISRI पुलिस भी पूरी तरह मुस्तैद दिखी। थाना प्रभारी प्रदीप कुमार ने स्वयं विधि व्यवस्था की कमान संभाल रखी थी। मौके पर शिवशंकर साहू, हरीश शाह, मुखिया किशोरी साव, अनूप यादव, कृष्ण कुमार, आशीष रजक, पूजा पासवान, नीलम देवी, प्रकाश रजक समेत कई लोग शामिल थे।